नमस्कार, मैं हूँ गीता ठाकुर। हिमाचल एट सेवन में आप सभी का स्वागत है। ये वक्त है हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों का। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव के नतीजे आने से पहले बीजेपी का एक और ऑडियो वायरल हो रहा है। इसमें पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल से लेकर पूर्व मंत्री रविंद्र रवि, वन मंत्री राकेश पठानिया, पूर्व सांसद कृपाल परमार और अर्की से रतनपाल तक को लपेटा गया है। ये कथित ऑडियो चंबा जिले के डलहौजी से पूर्व भाजपा विधायक रेणु चड्डा का बताया जा रहा है। हालाँकि रेणु चड्डा ने इसे कट पेस्ट और उन्हें बदनाम करने की कोशिश करार दिया है और फिलहाल इस ऑडियो की पुष्टि नहीं हो पाई है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। विधानसभा चुनाव के मतदान के बाद 8 दिसंबर को मतगणना के दिन सामने आने वाली नई सरकार के लिए सबसे बड़ी चुनौती पे कमीशन एरियर के भुगतान की होगी। राज्य में सरकारी विभागों, निगमों, बोर्डों के सवा चार लाख कर्मचारियों और पेंशनरों को करीब 8000 करोड़ रुपए का जो एरियर का भुगतान है वो अभी बाकी है। राज्य सरकार के पास इस देनदारी को चुकाने के लिए वित्तीय संसाधन अब नहीं बचे हैं। इस साल के लिए राज्य की जो लोन लिमिट थी वो नौ नौ हजार सात सौ करोड़ रुपए की थी और इसमें से भी सात हजार करोड़ रुपए का लोन जो है वो ले लिया गया है। सिर्फ दो हजार सात सौ करोड़ रुपए का अब जो है लोन लिया जा सकता है और इस राशि से भी इस वित्त वर्ष में 31 मार्च तक वेतन और जो अन्य देय जिम्मेदारियां हैं उनका भुगतान किया जाना है। यही वजह है कि एरियर और महंगाई भत्ते को चुकाने के लिए आर्थिक संसाधन अब दिखाई नहीं दे रहे हैं। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। हिमाचल विधानसभा चुनाव के लिए मतगणना 8 दिसंबर को होगी। चुनाव नतीजे आने के बाद अलग-अलग पार्टियों के कैंडिडेट्स पर इलेक्शन कमीशन की जो टीमें हैं वो विशेष नजर रखने वाली हैं। चुनाव नतीजे आने के बाद विजय घोषित किए जाने या किए गए किसी भी नेता ने अगर विजयी जुलूस निकाला तो या विजयी जश्न मनाया तो उस खर्चे को भी जो भी रकम होगी उसे संबंधित नेता के इलेक्शन खर्च से जोड़ा जाएगा। चुनाव आयोग पहले ही ये स्पष्ट कर चुका है कि सभी पार्टी उम्मीदवारों के इलेक्शन एक्सपेंस में मतगणना के दिन तक के खर्चे जोड़े जाएंगे। इस विधानसभा चुनाव में हर कैंडिडेट के लिए खर्च की सीमा 40 लाख रुपए है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। हिमाचल के सोलन स्थित बद्दी में पकड़े गए नकली दवा बनाकर बेचने वाले गिरोह के तीन आरोपियों को राज्य दवा नियंत्रक प्राधिकरण ने बुधवार को नालागढ़ कोर्ट में पेश किया है। टीम कोर्ट से आरोपियों की रिमांड हासिल करने के लिए आग्रह जो है किया गया है, जिससे कि आरोपियों से दवा निर्माण से लेकर सप्लाई के बारे में अन्य जानकारियां अब जुटाई जा सकें। आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद यह भी खुलासा हुआ है कि बद्दी में एक फार्मा यूनिट भी वो चला रहे थे, जिसमें दवाओं के निर्माण के बाद आगे की सप्लाई की जाती थी।
आरोपियों से हुई पूछताछ के बाद निशानदेही पर लाखों की संख्या में अवैध रूप से तैयार की गई दवाइयां भी बरामद की गई हैं। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू करने की मांग को लेकर तैयारियां शुरू हो गई हैं। हिमाचल के मुख्य द्वार parwanoo में जनसंख्या समाधान फाउंडेशन द्वारा महारैली को लेकर निमंत्रण पत्र बांटे गए हैं। इस रैली में भाग लेने के लिए जगह-जगह लोगों को निमंत्रण पत्र जो है वो बांटे जा रहे हैं ताकि जंतर मंतर पर भीड़ जुटाकर सरकार पर, पर जो है बिल वापस करने का जो है दबाव बनाया जा सके। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। हिमाचल हाईकोर्ट ने पर्यटन विभाग को नेशनल एयर स्पोर्ट्स पॉलिसी के तहत नियम बनाने के आदेश दिए हैं। वहीं विभाग के निदेशक अमित कश्यप ने अदालत को आश्वस्त किया है कि हिमाचल प्रदेश वायु क्रीड़ा नियमों को राष्ट्रीय वायु क्रीड़ा पॉलिसी के तहत जो है बनाएगा। साथ ही एक महीने के अंदर पॉलिसी के अनुसार कमेटियों का गठन किया जाएगा। मामले की सुनवाई 16 दिसंबर को निर्धारित की गई है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। हिमाचल के शिमला में Indian audit and account department north zone की तीन दिवसीय बैडमिंटन चैंपियनशिप शुरू हो गई है। कर्मचारी ऑफिस को छोड़कर मैदान में उतरे हैं। टूर्नामेंट का आगाज माफ कीजिएगा, टूर्नामेंट का आगाज राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने किया है। टूर्नामेंट में दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और हिमाचल के 45 कर्मचारी खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। इस टूर्नामेंट में 25 नवंबर तक खिलाड़ी अपने खेल का दमखम दिखाएंगे। अभी के लिए बस इतना ही। जल्द लौटेंगे नई खबर के साथ।